हेलो दोस्तों, welcome back to my channel craze for study. दोस्तों आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास 6 का हिंदी लेसन 19 हम पढ़ रहे थे। इस चैप्टर का नाम है वसंती हवा। इस चैप्टर के part 1 का वीडियो अपलोड हो चुका है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड अगर आप लोग इंग्लिश ग्रामर और क्लास 8 का इंग्लिश स्टार्टिंग से पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए आप मेरे सेकंड चैनल से जुड़ सकते हैं। मेरे सेकंड चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पिछले पार्ट में हमने इस चैप्टर को पढ़ लिया था, इस पोएम को पढ़ा था, इसका मीनिंग भी जाना था। आज के वीडियो में हम इस चैप्टर में दिए गए सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है पहले पार्ट से, फिर पार्ट से आगे का क्वेश्चन है। तो चलिए हम सभी क्वेश्चंस को वन बाय वन करके सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन है यहाँ पे, वसंती हवा ने अपने आप को दूसरे मुसाफिरों से अलग क्यों बताया? इसका आंसर हो जाएगा क्योंकि वसंती हवा की ना कोई रास्ता है और ना ही कोई मंजिल, वह जिधर चाहती है उधर घूमती है। तो इसीलिए वसंती हवा ने दूसरे मुसाफिरों से खुद को अलग बताया है, क्योंकि मुसाफिरों की मंजिल भी होती है और उनका रास्ता भी होता है, एक निर्धारित जगह होता है जहाँ उन्हें पहुँचना होता है। लेकिन वसंती हवा की ना तो कोई मंजिल है और ना ही कोई रास्ता है, तो इसीलिए वसंती हवा ने खुद को दूसरे मुसाफिरों से अलग बताया है। दूसरे नंबर का क्वेश्चन है, इस पाठ में खेत खलिहानों के हंसने की बात कही गई है, ऐसा क्यों? इसका आंसर हो जाएगा, वसंत ऋतु में खेतों में पौधे लहलहाने लगते हैं, सरसों में पीले पीले फूल निकल आते हैं, खेतों की हरियाली मन मोह लेती है। वसंती हवा के झोंकों से हरे पीले नीले रंगों के फूल लहराते हैं। इस अद्भुत दृश्य से दिशाएं हंस उठती है। तो इसलिए इस पाठ में खेत खलिहानों के हंसने की बात कही गई है। तो यही होता है खेत खलिहानों का हंसना। थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, वसंती हवा का कौन सा अंश आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है और क्यों? इस क्वेश्चन का आंसर सबका अलग अलग हो सकता है, सब अपने अपने अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हैं। इसका आंसर होगा, वसंती हवा की दूसरी पंक्ति हमें सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है। अगर आपको कोई और पंक्ति अच्छी लगती है तो आप उस पंक्ति के बारे में लिख सकते हैं, जैसे कि पहली पंक्ति, तीसरी पंक्ति। मैंने यहाँ पे दूसरी पंक्ति के बारे में लिखा है क्योंकि इसमें वसंती हवा कहती है कि मैं अजब मुसाफिर हूँ, ना मेरा घर बार है और ना कोई उद्देश्य, ना ही कोई इच्छा और ना किसी से कोई आशा, ना प्रेमी है ना दुश्मन, जिधर चाहती हूँ उधर घूमती हूँ। ऐसी आज़ादी तो सबको पसंद होती है, तो इसलिए मुझे ये पंक्ति अच्छी लगती है। फोर नंबर का क्वेश्चन है, खरी देख अलसी लिए शीश कलसी की सुंदरता को स्पष्ट कीजिए। इसका आंसर हो जाएगा, खेतों में खड़ी अलसी यानी कि तीसी के पौधों को मैंने खूब झकझोरा, पर उनके माथे पर रखी अलसी के दानों की कलसी यानी कि घड़ा गिरी नहीं। इस हार से सबक लेकर मैंने सरसों के फूल को नहीं छुआ, मैंने ना उसे झकझोरा और ना ही हिलाया।
तो यहाँ पर ये पंक्ति है, खरीद एक अलसी लिए शीश कलसी, मुझे खूब सूझी, हिलाया पिलाया गिरी पड़ना कलसी, इसी हार कोपा हिलाई ना सरसों झुलाई ना सरसों, हवा हूँ हवा में वसंती हवा हूँ। तो इसी का यहाँ पे भावार्थ मैंने लिखा हुआ है। 1 से 4 तक क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। अब हम पार्ट से आगे का क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, वसंत का आगमन कब होता है? इस ऋतु में आप कैसा अनुभव करते हैं, अपनी भाषा में लिखिए। इसका आंसर हो जाएगा, वसंत ऋतु का आगमन शरद ऋतु के समाप्ति पर जनवरी माह के मध्य भाग से होता है, जो मार्च तक रहता है। यानी कि वसंत ऋतु का आगमन शरद ऋतु के समाप्त होने पर जनवरी माह के बीच में आता है और मार्च तक रहता है। हिंदी महीने के अनुसार ये ऋतु माघ महीने के शुक्ल पक्ष में आता है। आपको पता होगा कि पक्ष दो प्रकार के होते हैं, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। तो इस ऋतु का आगमन माघ महीने के शुक्ल पक्ष में होता है। होलिका दहन और होली के रंगोत्सव के साथ इसकी समाप्ति मानी जाती है। इसे ऋतुओं का राजा माना जाता है क्योंकि इस ऋतु के आते ही कंपकपाने वाली सर्दी खत्म हो जाती है और पसीने तथा लू वाली गर्मी भी नहीं रहती है। मतलब इस मौसम में क्या होता है, ना ही बहुत ज़्यादा सर्दी रहती है और ना ही ज़्यादा गर्मी रहती है। ये मौसम जो है बहुत सुहावना होता है और बहुत ही अच्छा मौसम होता है। मतलब मौसम का कष्ट नहीं सहना पड़ता है, इसलिए ये मौसम हमें बहुत अच्छा लगता है। सेकेंड नंबर का क्वेश्चन है, इस पाठ को पढ़ने के बाद हवा के प्रति आपके मन में किस प्रकार के भाव उठते हैं, लिखिए। तो इसका आंसर हो जाएगा, इस पाठ में हवा का मानवीकरण किया गया है। बिना हवा के पृथ्वी पर जीवन संभव नहीं है। इस कविता को पढ़कर हवा के प्रति एक आत्मीय भाव मन में आता है। थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, सरस्वती पूजा को वसंत पंचमी के नाम से भी जानते हैं। सरस्वती पूजा पर एक निबंध लिखिए। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, सरस्वती पूजा पर निबंध लिखना है। इसका आंसर हम लिखेंगे, भारत त्योहारों का देश है। माघ माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि वसंत पंचमी के नाम से जानी जाती है। इस दिन विद्या की देवी सरस्वती की आराधना की जाती है। विद्यालय, महाविद्यालय और शिक्षण संस्थानों में विद्यार्थियों द्वारा इस दिन विशेष पूजा की जाती है। इस दिन पूजा स्थलों पर सरस्वती की प्रतिमा की स्थापना की जाती है और बहुत श्रद्धा से विद्यार्थी इनकी पूजा करते हैं। इस दिन हर जगह वसंत पंचमी का आयोजन किया जाता है। विद्यार्थी इस दिन से होली पर्व का भी आगाह करते हैं और एक दूसरे के माथे पर रंग अबीर लगाते हैं।
हमारा पाठ से आगे तक क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। अब हम व्याकरण को देखते हैं। व्याकरण में है फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है, नीचे दिए गए पद्यांश में विशेषण शब्दों को रेखांकित कीजिए। तो यहाँ पे हमें विशेषण शब्दों को अंडरलाइन करना है। जैसे कि है अनोखी हवा हूँ, इसमें विशेषण शब्द है अनोखी। बड़ी बावली हूँ, तो यहाँ पे हम बावली को अंडरलाइन करेंगे क्योंकि यहाँ पे बावली विशेषण है। बड़ी मस्त मौला, मस्त मौला यहाँ पे विशेषण है। नहीं कुछ फिक्र है, यहाँ पे फिकर विशेषण है। बड़ी ही निडर हूँ, तो यहाँ पे निडर विशेषण हो गया। सेकेंड नंबर में है योजक चिन्ह। योजक चिन्ह इसे कहा जाता है, ठीक है, ये चिन्ह योजक चिन्ह है। इस बात को दर्शाता है कि इसके दोनों ओर के शब्द परस्पर मिले हुए हैं, जैसे कि दिन रात। इस प्रकार के और भी शब्दों को लिखिए। तो इसी तरह का शब्द जो है हमें लिखना है। तो यहाँ पे हमने लिखा है सेकेंड नंबर का क्वेश्चन, इसका आंसर होगा सुबह शाम, मौज मस्ती, घर द्वार घर बार, सोच समझ, बनाया मनाया, आकाश पताल, भोजन पानी, माता पिता, सुख दुख आदि। तो इस तरह का आप और भी शब्द लिख सकते हैं। ध्यान ये रखना है कि ये चिन्ह जो है ये योजक चिन्ह कहलाता है। तो दोस्तों इस तरह से ये चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट होता है एंड हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इस बुक का लास्ट चैप्टर पढ़ेंगे। ये वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।